हेलो दोस्तों सोहाना किचिन में आपका स्वागत है आज हम साबुदाना के पापड़ बनाने जा रहे हैंगे हम आधा किलो साबुदाना ले लिए हैं इसको अच्छे से धो लेंगे बढ़ियां से इसको धो लिए हैं अब इसमें हम पानी डालके राद भर के लिए रख देंगे फूलने के लिए रख देंगे राद भर चार आलू ले लिए हैं अब इसको हम ग्रेट कर लेंगे करद्व कस्ति चार आलू को अच्छे से कर लिए हममासी सवार आलू को कर लेंगे हैं हैं अभी हैं पढ़ियां से धो लेंगे इसको दो तिन पानी से इसको हम धोलिया, अब साबु दाना भी देखिया कितना अच्छे से गल गया है भीग गया है इसको चलाते हुए पकाना नहीं तो तली में चिपक जाएगा और इसके साथ साथ हम आलू भी डाल देंगे जो ग्रेट करके रखे थे कद्दू कस साथ ही में डाल देंगे तो अच्छे से ये पक जाएगा आलू कच्छा आलू रहता है तो साबुदाना के साथ साथ वो भी पकेगा आलू भी नमक हम स्वाधा नुसार लेंगे नमक कम डालिएगा आदा टीश्पून चिली फ्लेक्स हम डाल दिये आदा टीश्पून खाने का सोडा है इसको अच्छी तरह से चला लेंगे चलाते हुई पकाना है इसको नहीं तो तली में चिप पकर जाएगा एक टीश्पून हम जीरा ले लिए खड़ा जीरा अच्छे से चला लेंगे इसको कितने अच्छे से पक रहाएगा इसको एकदम दीमी आज में पकाना है आलू भी गल जाए आदा टीश्पून हम काली मिर्च का पॉडर ले लिए हैं इसको भी हम डाल देंगे कितना अच्छा पक गया है यह हमारा बन गया है आप इसको ठंडा होने देंगे ठंडा होएगा तभी हम इसको हम डालेंगे तो प्लास्टिक में चिपक जाएगा हम प्लास्टिक में तेल लगा लिए थे अब इसके उपर हम डाल रहे हैं धूप में आपको छोटा बड़ा जैसे बनाना है पापड इस होली पे हमारी तरह के तरीके से बनाई ये पापड कि लाई ये सब को ये हमारा पापड पुरा बन गया है तीन से चार दिन धूप दिखाएं देखिए सूप भी गया हमारा ही पापड तलके दिखाएंगे आपको कितने अच्छे तरह के से खुलता है ये देखिए कितनी अच्छे से ये फूल रहा है ये क्रिस्पी एकदम बना है ऐसे आप लोग भी बनाईए इस होली पे और हम तल लेंगे ये देखे कितना अच्छे फूल रहा है गा आप लोग भी घर पे बनाईए खाईए बताईए कैसा बना कमेंट करके ये देखे कितना अच्छे क्रिस्पी बना है गा ये देखे तोड़के दिखा रहे हैं आपको बहुत अच्छा क्रिस्पी बना है लाइक करिए शेयर करिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं ठैंक्व झाल झाल